hello everyone welcome to another video इस वीडियो में में दिखेंगे use of let कि let का use आप कैसे कर सकते हो और कहा कहां पर कर सकते हो तो let का use होता है permission के लिए मतलब आगया देने के लिए ठीक है permission के लिए आगया देने के लिए और या फिर इसका जो प्लक मेन का है, मतलब उसे खाना खाने दो उसे हसने दो, उसे कपड़े पहने दो, उसे वहाँ जाने दो, उसे खेलने मत दो, तो sentences में last में के आता है, दो आता है, ठीक है, और उसके बाइट जैसे अगर आप ऐसे कुछ कहते हैं, कि चलो की काम करते हैं, चलो मैं ऐसा करते हैं, तो इस पर भी हम लोग लोग लेट का यूज करते हैं, इस तरह के sentences में भी, तो देखते हैं हम लोग को sentences जैसे पहला मेरे sentence है उसे खाना खाने दो ठीक है उसको मतब एक permission है कि उसे खाना खाने दो तो लेट से start होगा लेट लेट उसे तो उसे के लिए his या her let him और her ठीक है him और her कुछ भी लगा सकते है let her eat food या let her eat या let her eat food वो भी ठीक है चलो बाहर चलते हैं ठीक है चलो बाहर चलते हैं तो उसे कैसे बोलेंगे let's go outside let's go outside next मुझे बैठने दो ठीक है मुझे बैठने दो तो let me sit let me sit मुझे बैठने दो next उसने मुझे घर जाने दिया he let me he let me go home he let me go home उसने मुझे घर जाने दिया he let me go home वह मुझे खेलने नहीं देता तो he इसके बोल करना है doesn't क्योंकि है तो मारा यह simple present ही he doesn't let me play वह मुझे खेलने देता है he doesn't let me play चलो खिड़की खोलते है let's open the window चलो खिड़की खोलते है let's open the window इस बार मुझे नीचा मत दिखाना इस बार मुझे नीचा मत दिखाना don't let me don't let me down this time इस बार मुझे नीचा मत दिखाना don't let me down this time तो यह कपको चोटा सा वीडियो था let के उपर अगर वीडियो चल लगा तो please like share and subscribe